दोस्तों, कुछ ही समय बाकी है जब युद्ध जमीन, हवा, पानी के साथ साथ अंतरिक्ष में भी होगा। कुछ देश ऐसे हैं जो स्पेस वेपन बना चुके हैं, कुछ ऐसे देश हैं जो स्पेस वेपन बना रहे हैं। इस सूची में भारत भी शामिल है। भारत ने दो हज़ार उन्नीस में स्पेस वेपन का सफल प्रशिक्षण किया था। आइए जानते हैं antisatellite हथियारों का इतिहास, जरूरत, ताकत और मकसद को। antisatellite हथियार ऐसी मिसाइल या रॉकेट होते हैं जो तेज गति से जाकर अंतरिक्ष में धरती के चारों ओर चक्कर लगा रहे दुश्मन के सैटेलाइट को मार गिराते हैं। उन्हें antisatellite हथियार कहा जाता है। उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार सोवियत संघ ने दुनिया का पहला antisatellite हथियार बनाया। यह हथियार अपने दुश्मन के सैटेलाइट के साथ साथ उड़ते रहते हैं। जैसे ही जरूरत पड़ती है उसके मुताबिक ये खुद फट जाते हैं, साथ ही अपने दुश्मन के सैटेलाइट को भी खत्म कर देते हैं। साल दो हज़ार सात में चीन भी इस रेस में शामिल हो गया। उसने अपने बैलिस्टिक मिसाइल से अंतरिक्ष में ही अपने पुराने मौसम सैटेलाइट को उड़ा दिया, जिसकी वजह से अंतरिक्ष में काफी कचरा फैल गया। साल दो हज़ार उन्नीस में भी भारत ने मिशन शक्ति के तहत अपने पुराने सैटेलाइट को बैलिस्टिक मिसाइल से मार गिराया। अप्रैल दो हज़ार बाईस में अमेरिका पहला ऐसा देश बना जिसने मिसाइलों से सैटेलाइट को मारने पर प्रतिबंध लगा दिया। antisatellite हथियारों को दो भागों में बांटा गया है। नंबर एक काइनेटिक हथियार, नंबर दो नॉन काइनेटिक हथियार। काइनेटिक हथियार काइनेटिक ऊर्जा का इस्तेमाल करके अगर किसी सैटेलाइट से टकरा दिया जाए तो सैटेलाइट खत्म हो जाती है। वहीं दूसरी ओर नॉन काइनेटिक हथियार यानी इनमें किसी तरह के मिसाइल, रॉकेट या ड्रोन का उपयोग नहीं किया जाता है, बल्कि यह एक सैटेलाइट अटैक होता है। सैटेलाइट को लेजर के जरिए बेकार किया जाता है। यह हमला जमीन से भी किया जा सकता है। चार देशों ने अब तक अपने पुराने सैटेलाइट को मार गिराने के लिए अपनी मिसाइलों का उपयोग किया है, जिनमें भारत, अमेरिका, रूस और चीन शामिल है। अमेरिका ने सैटेलाइट को मार गिराने पर प्रतिबंध लगा दिया है क्योंकि इससे निकलने वाला कचरा अंतर्राष्ट्रीय स्पेस सेंटर के लिए खतरनाक साबित होता है। भारत के पास antisatellite missile के लिए पृथ्वी एयर डिफेंस सिस्टम है, जिसकी रेंज दो हज़ार किलोमीटर तक है। यह चौदह सौ सत्तर से लगभग छह हज़ार एक सौ छब्बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से सैटेलाइट की ओर बढ़ता है। हालांकि बाद में इसे अपग्रेड कर इसकी ताकत को बढ़ाया जा सकता है।